नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त CA Devesh Thakur. आज हम बात करेंगे defective return के बारे में। अंडर सेक्शन 139(9 अगर आपको भी कोई नोटिस रिसीव हुआ है फॉर द defective return, उसको आपने कैसे एनालाइज करना है और क्या-क्या रीजंस रहते हैं कि आपकी रिटर्न को income tax department while processing उसको एक defective return कंसिडर करता है। आज हम उसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे 3 से 4 मेन रीजंस रहते हैं जहां पे आपकी रिटर्न को Defective माना जाता है। उसमें से सबसे पहला रीजन ये है कि आपने टीडीएस क्लेम करा है, बट उस टीडीएस की कॉरस्पॉन्डिंगली जो रिसिप्ट या फिर इनकम है वो आप अपनी रिटर्न ऑफ इनकम में मेंशन करना भूल गए। यानी आपने 26 एएस को बेस लेके अपना टीडीएस क्लेम किया, बट उस टीडीएस का सपोज प्रोपोर्शनेटली हम कैलकुलेट करते हैं कि अगर आपका कोई भी टीडीएस कटा है अंडर सेक्शन 194C जो कि आपका कॉन्ट्रैक्टर्स के केस में है, अगर वो 2% आपका डिडक्ट हुआ है, वो 2% आपने फॉर्म 26 एएस से जब आप अपनी रिटर्न फाइल कर रहे थे आपने अपना टीडीएस क्लेम कर लिया, बट उस 2% की जो कॉरस्पॉन्डिंगली इनकम है, टोटल रिसिप्ट, वो आप अपनी रिटर्न में दिखाना भूल गए। 100% का अगर 2%, यानी सपोज करें कि अगर आपने 100 रुपए की कुछ बिलिंग करी थी, उसके ऊपर आपका 2% टीडीएस कटा, तो 2 रुपए आपका 26 एएस में आ गया, बाकी का जो आपकी इनकम थी बैलेंस अमाउंट की, वो आपने अपनी रिटर्न ऑफ इनकम में मेंशन नहीं करी या फिर करना भूल गए। उस केस में आपकी रिटर्न ऑफ इनकम को as a defective return consider किया जा सकता है और आपको एक नोटिस रिसीव होगा अंडर सेक्शन 139(9, जिसका reply आपने 15 डेज के अंदर देना है। Reply के केस में आप या तो ओरिजिनल रिटर्न फाइल कर सकते हैं अगर अभी तक नहीं करी है, और अगर ओरिजिनल रिटर्न फाइल्ड है तो आप रिवाइज रिटर्न फाइल कर सकते हैं, सब्जेक्ट टू कंडीशन कि उस रिवाइज रिटर्न की जो due date है उसका टाइम पीरियड अभी तक एक्सीड नहीं हुआ हो। अदरवाइज आप उस नोटिस के response को सबमिट कर सकते हैं विद इन 15 डेज। सेकेंड क्राइटेरिया हम ये देखते हैं, अगर फॉर्म नंबर 26 एएस में जो ग्रॉस रिसिप्ट्स आपकी शो हो रही हैं उतनी आपने रिटर्न ऑफ इनकम में इंक्लूडिंग ऑल दी हेड्स, आपकी पीजीबीपी, सैलरी, अदर इनकम, कोई भी अदर इनकम है या कोई भी इनकम हेड है, उन सब का टोटल और जो 26 एएस में जो टोटल रिसिप्ट्स आ रही हैं वो मैच नहीं कर रही, वो मैच नहीं कर रही, वहां पे कोई डिस्क्रिपेंसी आ रही है। यानी जो 26 एएस में जो रिसिप्ट्स आ रही हैं वो ज्यादा हैं और जो आपकी टोटल इनकम है इंक्लूडिंग ऑल दी हेड्स जो आप रिसिप्ट्स दिखा रहे हैं रिटर्न ऑफ इनकम में वो कम है, वहां पे भी आपको एज अ defective return का नोटिस आ सकता है।
थर्ड पॉइंट, जहां पे आपका जो नेम है as per the PAN database और as per the return of income, उन दोनों में डिस्क्रिपेंसी है। फोर्थ केस में जहां पे टैक्स पेयर की पीजीबीपी की इनकम है, profit and gains from business और प्रोफेशन, वहां पे जो टैक्स पेयर है वो अपनी बैलेंस शीट या पीएनएल अकाउंट मेंशन करना भूल गया। इन that case also आपकी रिटर्न ऑफ इनकम को as a defective return consider किया जा सकता है। इन चार केसेस के अंदर नॉर्मली यही चार केसेस आपके रहते हैं। अगर आपके कोई भी रीजन की वजह से कोई Defective return आई है तो आपको नोटिस अगर रिसीव हुआ है तो आपको पंद्रह दिन के अंदर प्रोसेस करना है। इसी में एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे एक टैक्स पेयर को नोटिस आया है फ्रॉम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, जहां पे उसने उसे पंद्रह दिन का टाइम दिया है ये कह के कि जो आपने रिसिप्ट्स हैं ट्वेंटी सिक्स एस में जो रिसिप्ट्स आ रही थी और जो आपने आईटीआर में रिसिप्ट्स टोटल आपकी जो ऑल हेड्स ऑफ इनकम में जो टोटल रिसिप्ट्स हैं वो मैच नहीं कर रही हैं, लेकिन आपने जो टीडीएस का क्लेम किया है वो एज पर दी फॉर्म ट्वेंटी सिक्स एस किया है। मतलब एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। सपोज एक ऑनलाइन सेलर है जिसका अंडर सेक्शन 194 ओ आपका टीडीएस डिडक्ट हुआ है, वहां पे आपका वन परसेंट डिडक्ट करता है। सपोज अमेजॉन ने, अमेजॉन पे आप सेल करते हैं और अमेजॉन की ग्रॉस रिसिप्ट्स आपकी हैं दो करोड़ रुपए, उसके ऊपर दो लाख रुपए का टीडीएस आपका कट गया, वो आपका ट्वेंटी सिक्स एएस में रिफ्लेक्ट कर रहा है। जो रिफ्लेक्शन आपकी कर रही थी ट्वेंटी सिक्स एएस में, आपने उसी के बेस के ऊपर अपनी आईटीआर फाइल करी और अपनी आईटीआर सबमिट कर दी। इररिस्पेक्टिव कि आपने ये चेक किया कि आपका दो करोड़ रिसिप्ट आपकी मैच कर रही है कि नहीं आपकी रिटर्न ऑफ इनकम से। सपोज आपने ये दिखाया कि मेरी वन करोड़ नाइन्टी एट लाख रुपीस की रिसिप्ट्स हैं, वहां पे आपकी दो करोड़ आ रही थी, यहाँ पे वन करोड़ नाइन्टी एट लाख है। जो दो लाख रुपए का डिफरेंस है, गवर्नमेंट इज सेइंग कि अगर आप टीडीएस क्लेम कर रहे हैं टोटल तो आप उतनी रिसिप्ट क्यों नहीं दिखा रहे, उसका रीजन बताएं। अगर आप वन नाइन्टी एट ही दिखाएंगे तो कॉरस्पॉन्डिंगली आपको उसका टीडीएस का अमाउंट रिड्यूस करना था, यानी प्रोपोर्शनेटली वन नाइन्टी एट का आपका जो टीडीएस बनता वो one lakh ninety eight thousand बनता। आप रिटर्न ऑफ इनकम में उतना ही क्लेम करते, आपने टीडीएस भी ज्यादा क्लेम कर लिया और वहां पे आपने रिसिप्ट्स भी कम दिखाई हैं। इसीलिए आपको अंडर सेक्शन 139(9 defective return का नोटिस आया है। अगर आपको भी कोई नोटिस आया है अंडर सेक्शन 139(9 और आप कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको अंडर सेक्शन 139(9 किस रीजन की वजह से आया है, तो हम उसके ऊपर भी आपका डिस्कशन कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. अगर आपको इस वीडियो के कंटेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, सजेशन है, फीडबैक है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि टाइमली आपको reply मिल सके, क्योंकि टाइम का थोड़ा कंस्ट्रेंट रहता है तो reply में थोड़ा डिले हो सकता है, बट reply आपको जरूर मिलेगा। Thank you guys for watching this video.